नमस्कार दोस्तों Welcome back to TNT तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे RBSC Board English का सबसे feared chapter लब हर एक student को उस chapter से घवराट होती होती है क्योंकि दिकत क्या उस chapter की जो language है English की जो vocab है उस chapter के अंदर वो बोजा है typical है तो without using any guidebook or a teacher you can't understand that तो अपन इस वीडियो के अंदर बेसिकले उस chapter की जो theme है और उसका क्या एक Hindi explanation हो सकता है उसको discuss करेंगे तो let's start basically chapter का ना में third thoughts इसके writer है इवी ल्यूकास अपनको उससे कोई मतलब नहीं है नाम पर जाओ नाम क्या है third thoughts देखो बहुत ही मज़दार चप्टर एंड तक देखना वीडियो को बहुत में जाने वाले चप्टर में बस सुनते रहो आप तो तो third thoughts नाम है मतलब हमारे mind में जो विचार आते हैं मतलब कोई एक काम आपको सौंप दिया उस काम को करने के दोरान काम तो आपको एगी करना है उस काम को करने से पहले आपके अंदर कितने तरह के thoughts आते हैं उस thoughts के बारे में discussion होता है प्याला point तो ये ले सकते हैं दूसरा point जो direct hit करता है chapter को वो ये है कि एक इनसान की पैसे के पड़ती जो लालच है वो किस हद तक गिर सकता है मतलब एक बहुत आधरसवादी इमानदार और एक बहुत religious type का आदमी है जो रीचोर्स को follow कर रहा है और बिलकुल भी corrupted नहीं है रिस्वत नहीं लेता है वो आदमी पैसे के लिए कितना गिर सकता है गिरने का सेंस इन ऐंको दुनिया के नजर में अधरों मे है खुद की आपने आत्मां से अपने दिमाग के लीवल पर अपने दिल के लाव कितना गिर सकता पूद के अंतर न मन में thoughts का जो उसके अंदर mechanism में चल रहा है वो कि साथ तर गिर सकता है उसके बारे में पूरा discussion होगा तो इसके अंदर इवी लोकास ने अपने friend की story बताई भी है कि start होता है सीन ऐसा होता है कि वह अपने friend की बात बता रहा है तो friend बोल रहा है पूरे story के अंदर वो friend कहता है कि बाइसाब मैं सुरू से बहुत बदकिस्मति हूं मेरा हमेशा से यही रहता है कि को महेंगे बजार से वह फाइफ स्टार लेवल का मार्केट है वहां से महेंगी बस तू लेता हूं और को छोटे सस्ते मार्केट मेरे को बेजनी पड़ती उसक पर अपने घर में बहुत बूरे दिलिए चीज लेगा बेच और पांशान हो गई उसको बहूत हो सब़ते नहीं की जैसों के आपने पर जाहत begins रहे है तो वह फ्रेंड उसका यह बोल रहा है कि मेरा बस ऐसे चलता है यह किस्मत है कि महिंगी चीज जाता हूं उसको सस्तेम बेच देता हूं मैं खुद ही परेशान हो जाता हूं उस चीज से मेरा उससे ज्यादा प्रफिक्ट होता नहीं और मेरा को बेचने पड़ती उसको पर एक एक स्पॉर्ट वी पिंटिंग जिसके अंदर टर्नर जो बहुत बड़े एक पेंटर थे आपकर सब्सक्राइब आर्टिस्ट थे उनकी पेंटिंग उसको इसपॉर्ट रही तो टर्नर का नाम बहुत बहुत बड़ा नाम था इतियास के अदर अभी भी है वैसे नाम उनका मुझे उसकी पेंटिंग होती बहुत एक्सपैंसिब नाम वह था लिए एक नॉर्मल सा एक फकी डाइब आदम है यहासी पेंटिंग लेंग अगए बच रहा था तो उससने उसे एक क्रॉस कुशन के ऐसे फिंगा वोर से बस्तों करता है इसको पता तो अटेरनर गीए नही यह पता नेकर आप अभी अभी ले रहे हो तो 10 साल मेरे को दशलिंग को प्रक लेया था कि टर्नर कीपेंटिंग है तो टर्नर की पाउंडिंग पिचाश पाउंड में भी दिया मतलब रैटर को फायदा किता हो गया गुंचास पाउंड और कि द सिल्का फायदा बेचा तो प्यास पॉटर र। आनं मेस अपनी तोटी कम जोड़ी रही शुरू से इतनी शीलिंग उसको फायदा हो गया पर फायदा नोसान अपनको पेपर में को पूछता नहीं है उसको अल्टीमेटली उस पेंटिंग को बेजने से 10 टाइम्स या 40 टाइम्स फायदा हो गया उसको फिर क्या चलते हैं अब स्टार्ट होता है असली चैप्टर के जो थीम है वो यह गाइड आपको पूरा ए उसके माइंड में उन 24 गंट या जो अड़िचास गंटी चैप्टर में हैं उन दौरान किस किस तरह के थोट्स आते हैं कितने कितने वारो पुनर विचार करता एक ही विचार को बार बार सोचता है उसको एक्स्प्लीन करें तो अब चलते हैं अपन लेखक का जो दोस्त है कि उसके अंतरमन की वरन किया-क्या सोच रहा था इस दोरान तो यह साब लेखक कि लेखक दोन सोच रहा था जब Já ने उसने तो उसका है लीघकि डिग होई है है तो पहले अन्य शेट पिचेमस से ली तो उसका इसके इंदर हक बनतां 50 परशेंट कुसका भी में उसको भी दूँगा इसमें से तो उसने लेटर लिखा कि मैंने लेटर लिखा उस फकीर के नाम जो बेचने वाला था उसके नाम उसने लेटर लिखा कि बैसाब मैंने यह पेंटिंग ली थी और टर्नर की थीद मैंने इसको इतने मुनाफिय में बेच दी तो मैं इसमें इतना मुल्य आपको देना चाहता हूं तो उसने लेटर लिखे रख दिया उसने का यह मैं उसको देखे हूंगा फिर उसके वह आदर्स्वादी था इमानदार था तब तक यह थोट आ रहा था उसके मैंड में ठीजा फिर उसके मैंड में थोड़ी पैसे की बड़ती लाला चाना श पाइस ने क्या भाई 50 रूपय मैंने कमा तो लिये पर उसका हग क्यों बनता है इसको लेने के अंदर उसका क्या हक है उसको पता ही नहीं फिल्म संब्सक्राइब का इस चीज को बेंच भी मैंने की पेंटिंग यह तो वो खुद से यह बाते करा सोच रहे हूं मैं वह सोच तो फिर वो के रहे ना ना भाई वो इसका अकदार नहीं हो सकता प्रॉफिट का तो उसको बस अपन तस पाउंड यह थे दस पाउंड इसके लिए बहुत होगा फिर आथ को साठी तीर विज़स ने इसारे बाता सोचे दिशने नीन उसको आ नहीं रही थी फिर अंप उसके बारे में जो बेचने वाला सोच रहा था फिर उसने इको उठाली गुट्त पराउंड पहूंड दूँगा तो उस को तो करके यह देने लिए उसको तुम्हें बस पांच पांड लिदूंगा देख लो का से 50% से पांच पांच पांड तक आ गया फिर सुबह अगली सुबह क्या वाज़ा कपड़े बहार जा रहा था क्लब के लिए तो वह सोचता है कि पांच पांड भी उसको देना बे तुका है क् हो प्यो yard ब्याएब जो व्यपार की देवी से जैसे धरम करता है वह नराज हो जाएगी 5 पांच पांड देने से तकर बनते हैं अब वोettre का स्विकरपा करती है देवी जी आप क्रपा की वी और मैं इसको पाँच पॉण्ड रहाझे कर रहेगाaina माता जी मेरे नराज नहीं कशल्द होतलगा तो एक इनसान नहीं चुड रोप में जरूर दूंगा तो एक पॉंड मैं तेरे को दे रहा हूं तो फिर वो क्लब के अंदर जाता है एक पॉंड अपना उपर वाले शट की जे में डालके और लेटर साथ में डालके चला जाता है उसको लेटर को उसको पोश्ट करना होता है डाकर से डाकर से ना तो फिर फिर एंड में क्या होता है जो कलब से बाढ निकलता है तो एक पॉंड देने लाइक भी नहीं बचता है उसने जो 50 पॉंड कमाए थे वो सारे के सारे वो कशीनो मतलब जूए के इंदर खतम कर देता है और एक पॉंड भी देने लाइक नहीं बचता तो यहाँ पर इसका टेक्श्च्छल जो फो पोरिश यह इसा क्माल किया कि उसका खुद के जुवे के अंदर यह इसका सेंटरल आइडिया था अब आर बी यह सी बोड में इससे जो कोशन आएगा वह एगा जो उसने statement दिया था वेपार के अंदर भावनाओं का कोई role नहीं है तो यह question होगा इसका एक जो भी important words है वो मैं आपको सामने दे रहा हूं उस chapter के और इसके जो questions है important वो मैं description में डाल दूँगा या फिर comment section में लिख दूँगा तो आप उसका answer करने कोशिश कीजएगा कोई भी अगर आपको दिक्कत आती है तो comment section में आप comment कर सकते हैं अगर यह वीडियो आपको बहुत सही लगी है अगर आपको इस वीडियो से कुछ फायदा मिला है क्योंकि जैसे अगर कुछ बच्चे इस चैनल पर वो भी हैं जो आई टी या नीट के एस्पिरेंट्स हैं उनके पास में इतना टाइम नहीं रहता कि वो पूरे एक टेक्स्ट वुक उठाकर उसको पढ़ें इंगलेश हिंदी को इंफिसाइज करें तो बेसिकली मेरी थीम ही रहती है कि उन बच्चों को जोरी समझ ली होगी है ना इंपोर्टेंट्स मैं आपको दिये दिये हैं और कोश्चन्स भी मैं डेस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा थैंक यू फो वाचिंग